नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं खबरों। गला कटा मिला अज्ञात महिला का शव, मचा सनसनी। खुर्जा देहात कोतवाली क्षेत्र में सड़क किनारे महिला महिला का शव, महिला का गला रेत कर की गई हत्या। सूचना मिलते ही पुलिस पहुंची मौके पर, शव को कब्जे में लेकर भेजा पोस्टमार्टम को। फॉरेंसिक टीम जुटी जांच में। पुलिस ने मात्र दो घंटे में महिला की शिनाख्त यशोदा उम्र लगभग 35 वर्ष, जो बुलंदशहर कैलाशपुरी में रहती है, के रूप में की। यशोदा कल अपनी एक सहेली से मिलने उसके घर गई थी, जहां से सहेली के भाई के साथ उसके घर से निकली थी। पुलिस जांच में पता चला है कि सहेली के भाई से उसके संबंध है, जो उसका मित्र भी था। जिस मित्र के साथ यशोदा कल घर से निकली थी, वो अपने घर का ताला लगाकर फरार है। पुलिस ने दावा किया कि जल्द होगा हत्या का। बुलंदशहर के खुर्जा देहात कोतवाली थाना क्षेत्र के बगराई खुर्द की घटना।
तीस पैंतीस साल उम्र की अज्ञात महिला का शव खुर्जा देहात थाना क्षेत्र में सड़क के किनारे मिला था और शुरुआत के दो घंटे में ही इस महिला की शिनाख्त यशोदा के रूप में हो गई है, जो पयाना कला की है। इसकी उम्र लगभग 35 वर्ष है और ये बुलंदशहर के कैलाशपुरी मोहल्ले में निवास करती है। ये गला काट करके इसकी हत्या की गई है और जो अब तक की छानबीन से बात निकल के आई है कि जिस महिला के यहाँ ये गई थी, उस महिला के भाई के साथ इसके संबंधों की वहाँ चर्चा है और उसी के साथ अपनी सहेली के घर से शाम को तीन बजे के आसपास निकली थी। इस समय फ़िलहाल जो पुरुष जिसके साथ ये घर से निकली थी, वो अपने घर में ताला बंद करके फरार है।
BCN NEWS के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट। प्रेम प्रसंग के चलते देवर ने भाभी पर किया एसिड अटैक। भाभी व देवर के बीच कई वर्षों से चल रहा प्रेम प्रसंग। देवर भाभी को रखना चाहता था अपने पास, लेकिन भाभी नहीं थी रहने को तैयार। भाभी अपनी मौसी के यहाँ झिझक जा रही थी, तभी रास्ते में देवर ने किया एसिड अटैक। एसिड अटैक से महिला की बाई आंख डैमेज। पूजा पत्नी प्रेम बाबू की शादी कुछ दिनों पहले हुई थी। मौके पर पहुंची पुलिस ने युवक को किया गिरफ्तार। डोरापुर थाना क्षेत्र के गांव मन्नापुर की निवासी है महिला। सिकंदरा थाना क्षेत्र के बिरहाना रोड की घटना। BCN NEWS के लिए कानपुर देहात से संवाददाता की रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश के जनपद फिरोजाबाद में चिराग सोसाइटी द्वारा शीतलखार रोड पर पालना केंद्र का उद्घाटन किया गया। महिला जिला अस्पताल सीएमएस डॉक्टर साधना राठौर ने बताया कि कुछ महिलाएं बच्चा अपने साथ नहीं रख सकती, उनकी कोई भी पारिवारिक मजबूरी हो सकती है। महिलाएं बच्चों को इधर-उधर फेंक देती है, जैसे कि नाली में फेंक देना। उसी को लेकर चिराग सोसाइटी द्वारा पालना केंद्र का उद्घाटन किया गया।
महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा चाइल्ड हेल्पलाइन 1098 जो बच्चों की हेल्पलाइन है, जो चिराग सोसाइटी के द्वारा फिरोजाबाद जनपद में संचालित है पिछले दस वर्षों से। और आज चूँकि बाल बच्चों के लिए अक्सर आपने देखा होगा बच्चों को नालियों में, डस्टबिन में, इन सब जगहों पर फेंक देते हैं। तो ऐसी स्थिति में जनपद लेवल पर नहीं बल्कि भारत लेवल पर हर जगह जो ऐसे प्लेसेस हैं जैसे हॉस्पिटल है, चाइल्ड लाइन है, और बच्चों को हम लोग वहाँ से रिसीव करते हैं हमारी टीम, तो उसमें होता ये है कि कई बार बच्चे ख़त्म हो जाते हैं इलाज के दौरान, जो बहुत गंभीर है। तो आज ये कार्यक्रम यहाँ चाइल्ड लाइन में हो रहा है।
सोसाइटी द्वारा पालना केंद्र का उद्घाटन किया जा रहा है। इसमें यह है कि कई महिलाएँ जो अवांछित बच्चा मतलब अपने साथ नहीं रख सकती, कोई भी मजबूरी हो सकती है, उनकी पारिवारिक हो सकती है या कुछ और सामाजिक कारण हो सकते हैं, तो वो बच्चों को अक्सर आप न्यूज़ में भी देते रहते हैं कि कहीं नाली में छोड़ दिया या कहीं कूड़े के डिब्बे में छोड़ दिया। तो उस तरह से इधर उधर छोड़ने से ये इनके द्वारा बहुत अच्छी पहल है कि महिलाएँ ऐसे बच्चों को कम से कम पालने में छोड़ के जाएँगी तो आगे फिर वो बच्चे की प्रॉपर केयर होगी और किसी संस्था मतलब इनकी संस्था द्वारा फिर उसका पूरा भविष्य के लिए जहाँ उसे भेजना है बिल्कुल कायदे से बच्चे का रख रखाव किया जाएगा।
BCN news के लिए फिरोजाबाद से ब्यूरो रिहाना अली की रिपोर्ट। श्री राम भूमि क्षेत्र के नाम पर फर्जी रसीद छपवा कर करना चाहती थी उगाही, दो व्यक्ति गिरफ्तार। पुलिस को सूचना मिली, दो व्यक्ति श्री राम मंदिर के नाम पर फर्जी रसीद बनवाकर धन की उगाही करने की योजना बना रहे। रसीद छपवा कर दोनों ने दी वाइंडिंग के लिए। वाइंडिंग करने वाले व्यक्ति को शक होने पर पुलिस को दी सूचना। सूचना के आधार पर पुलिस ने तत्काल कार्रवाई करते हुए दीपक ठाकुर व राहुल को, जो खुर्जा देहात के क्षेत्र में रहने वाले हैं, को किया गिरफ्तार। दोनों युवकों के खिलाफ गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज। प्रिंटिंग प्रेस के मालिक की तलाश जारी। पुलिस का दावा जल्द किया जाएगा उसको भी गिरफ्तार।
देखिए, कल शाम को एक प्रकरण जानकारी में आया। एक प्रिंटिंग प्रेस में श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के नाम से पर्चियाँ छपवाई गई थी, जो बाइंडिंग के लिए एक आदमी के यहाँ भेजी गई। बाइंडिंग वाले को शक हुआ, उसने जानकारी दी। उस आधार पर एक अभियोग पंजीकृत किया गया है। जो दो लोग, एक दीपक ठाकुर है, ऐदलपुर धीमरी थाना कोतवाली देहात का रहने वाला है, दूसरा राहुल है जो इसी का रिलेटिव है, ये भी खुर्जा देहात थाना क्षेत्र का रहने वाला है। इन दोनों लोगों ने ये पर्चियाँ छपवाई थी, इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। प्रिंटिंग प्रेस का मालिक इखलाक खां है, जिसकी गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं।
BCN news के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भटानी की रिपोर्ट। फिरोजाबाद दिल्ली से प्रयागराज जा रही नॉन स्टॉप ट्रेन संख्या शून्य दो पाँच छह शून्य शिवगंगा एक्सप्रेस ट्रेन को टुंडला रेलवे स्टेशन पर कंट्रोल की सूचना पर रोका गया। आपको बता दें कि 36 वर्षीय गर्भवती महिला सुनीता देवी पत्नी विमल कुमार अपने परिजनों के साथ non stop train Shivganga express के कोच संख्या एस एन में सीट संख्या सैंतीस पर दिल्ली से प्रयागराज जा रही थी, तभी ट्रेन में उसे प्रसूता का तेज दर्द उठा। इसी की जानकारी सुनीता देवी के पति विमल कुमार ने टीटी को दी। टीटी ने इसकी सूचना फोन पर टुंडला कंट्रोल को दी। सूचना के बाद टुंडला स्टेशन अधीक्षक द्वारा जीआरपी टुंडला पुलिस को मेमो देकर प्रसूता के बारे में अवगत कराया गया। जब नॉन स्टॉप ट्रेन टुंडला पहुंची तो जीआरपी पुलिस बल ट्रेन पर पहुंचा और प्रसूता सहित परिवार को ट्रेन से उतरवाकर 108 एम्बुलेंस से टुंडला के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भेज दिया है। गर्भवती महिला गांव बंडा थाना दुर्गागंज प्रयागराज की रहने वाली है।
एसएस द्वारा मेमो दिया गया जीरो पच्चीस साठ शिवगंगा एक्सप्रेस में एक महिला डिलीवरी का दर्द हो रहा है, उसकी सूचना दी गई थी। वो शिवगंगा एक्सप्रेस में एस वन कोच में थर्टी सेवन सीट पर यात्रा कर रही थी। उसको एंबुलेंस बुला करके हॉस्पिटल पहुंचवा दिया गया।
बीसीएन न्यूज के लिए फिरोजाबाद से ब्यूरो रिहान अली की रिपोर्ट। लखीमपुर खीरी जिले के इंडो नेपाल सीमा पर मौजूद दुधवा टाइगर रिजर्व के बफर जोन दोराहा के थाना ईसानगर क्षेत्र के गांव के पंटुकरा गांव में काफी दिनों से तेंदुओं के आतंक से ग्रामीण परेशान थे। तेंदुआ छोटे छोटे बच्चों को अपना शिकार बना चुका है। उसे पहले तीन तेंदुए पकड़े जा चुके हैं और आज एक और तेंदुआ वन विभाग की टीम ने अपने पिंजड़े में कैद हुए हैं। गांव वाले काफी दहशत में थे। ग्रामीण न ही वह अपने खेत जा पाते थे और न ही चारा लेने जा सकते थे। लेकिन यह तेंदुआ पकड़े जाने के बाद भी ग्रामीणों में दहशत का माहौल खत्म हुआ है। बीसीएन न्यूज के लिए लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट। बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए बीसीएन न्यूज। नमस्कार।